Hello guys, welcome back to my new vlog. तो गाइस ये मेरा व्लॉग है, हम जा रहे हैं इंडिया कुछ टाइम के लिए। तो अभी चल रही है हमारी इंडिया जाने की पैकिंग। तो सबसे पहले हम सूटकेस में थोड़ा सामान डाल चुके हैं, तो हम चेक कर रहे थे वेट इसमें ओवरवेट तो नहीं है। अगर तो वेट कम है तो फिर हम इसमें और सामान ऐड कर लेंगे, क्योंकि पहले थोड़ा बहुत ही डाला था हमने और अब इसमें और सामान ऐड हो जाएगा। तो पहले तो मेन थोड़े बहुत कपड़े वगैरह जो लेके जाने होते हैं वो डाल लिए थे हमने। तो अब इसमें हम थो, थोड़ी और शॉपिंग करके आए थे, तो उसमें ऐड करके फिर वेट चेक करके कर देंगे, क्योंकि पर टिकट पे हमें ट्वेंटी थ्री के जी वेट मिलता है, तो उस हिसाब से हमें सूटकेस बनाने पड़ते हैं। तो हमारे पास टिकट है फोर, हम चार जने हैं, तो चारों के हिसाब से हमारे पास वन वन है अपना। तो वैसे तो सर्दियों के हिसाब से देखें तो बहुत कपड़े हो जाते हैं, तो ट्वेंटी थ्री के जी में कुछ भी नहीं आता। बट अभी इंडिया में गर्मी है तो इसलिए हम वहाँ पे ज़्यादा सर्दियों के कपड़े लेके नहीं जाएंगे, तो हमारा इन्हीं से ही काम चल जाएगा गर्मियों के कपड़ों से ही, तो उससे फिर पैकिंग में कम दिक्कत आती है। तो गाइस वैसे भी इंडिया जाना हो तो बहुत ही मुश्किल लगता है पैकिंग करना, रखना बहुत। अभी यहाँ से हो रही है फिर वहाँ से होनी है, तो पैकिंग का तो बहुत बड़ा है। तो अब पैकिंग तो पूछो ही मत, कितनी भी आप कर लो, कितना भी आप ख़रीद लो, फिर भी रह ही जाती है। आप अगर वन वीक पहले से भी स्टार्ट करेंगे ना तो भी आपको लास्ट डे पे आके पैकिंग करनी ही पड़ेगी दोबारा से। तीन चार बार जब तक सूटकेस खुलेंगे, चेक होंगे, फिर कोई सामान डलेगा निकलेगा। तो गाइस मेरी तो हो चुकी है तबीयत भी ख़राब, पैकिंग करते करते, ये सूटकेस चेंज करते करते ना मेरी तो हालत ख़राब हो गई। फिर मुझे मार्केट भी जाना था, मौसम भी ख़राब था, उस वजह से फिर ना मुझे ज़्यादा दिक्कत हो गई। पहले अनिल को हुआ था ना कोल्ड और फीवर ये सब, तो वो एक को हो जाए घर में तो फिर दूसरे को भी हो ही जाता है लगभग। तो फिर उससे मुझे हुआ, फिर आयुष को भी हो गया, तो अभी ना हालत वैसे ही ख़राब हो रही है, तो ट्रैवल करना हो तो फिर और मुश्किल हो जाता है। तो अभी देखो हमारी पैकिंग चल रही है ज़ोरों शोरों से, आप देख सकते हो। <laughs> सबसे बड़ा काम है गाइस पैकिंग का, क्योंकि सब कुछ लेके भी जाना है, कुछ भूल गए तो फिर फ़्लाइट भी इंटरनेशनल है, तो ऐसा तो है नहीं लोकल है <laughs> वापस आके ले जाएंगे। वैसे तो लोकल में भी वापस नहीं आया जाता, बट फिर भी इंटरनेशनल का तो कुछ ज़्यादा ही होता है, सामान भी चाहिए होता है, सब कुछ देखना पड़ता है, कपड़े, अंडरवियर, सब कुछ जो भी है एवरीथिंग पैक करना पड़ता है।
और फिर ज़्यादा शॉपिंग वैसे मैंने गाइस इंडिया वालों के लिए की नहीं, क्योंकि वैसे मेरी तबीयत भी ख़राब थी तो कुछ माहौल भी ठीक नहीं था, तो इसलिए मैंने इस पर कुछ ज़्यादा ख़ास शॉपिंग की नहीं। बट जो भी है चलो थोड़ा बहुत तो कुछ चॉकलेट वगैरह ले जाऊंगी और बच्चों के लिए वहाँ पे मेरी फैमिली है, मम्मी है, वहाँ पे इन लॉज हैं, सारे हैं, मतलब मोस्टली वहाँ पे हैं ही, तो उनके लिए चॉकलेट वगैरह या एक आधा थोड़ा बहुत गिफ्ट मैं ले जाऊँगी। भाभी है, भैया है वहाँ पे, तो वो भी वैसे वेट ही कर रहे हैं हमारा, कब आएंगे कब आएंगे। तो मुश्किल तो बहुत होता है, सर में भी बहुत दर्द हो गया मेरे ना पैकिंग करते करते। पहले तो सर्दियों के कपड़े निकालने थे, उस वजह से भी मेरा टाइम वेस्ट हुआ काफ़ी, सर्दी गर्मी के कपड़े निकालने के चक्कर में। तो गाइस इसी के साथ हमारी पैकिंग हो चुकी है कंप्लीट। मैं करती हूँ अपना व्लॉग एंड। तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें।